पन्वाडी महोवा नोडल अधिकारी ने पकड़ी कोटेदार की घट तोली पन्वाडी बाड नमबर चार कोटेदार ब्रजेश का मामला 15 किलो कैहू में 800 ग्राम कम खादान पाया राशन उभोगता ने सिक्षक के उपस्तित ना होने पर उठाए सवाल लोगडाउन से उत्पन हुई समस्या के मद्देनजर सरकार द्वारा समय से राशन वित्रण के निर्देश दिये गए हाला कि पूर्ती बिभाग आदेशों का पालन भी करा रहा है लेकिन उभोगताओं को कितना राशन कोटेदार दे रहा है और कितनी कटोती कर रहा है इस पर सप्लाई विभाग गौर नहीं कर रहा है आज पनवाडी में बार नमबर 4 के कोटेदार ब्रजेश कुमार द्वारा राशन वित्रण किया जा रहा था वोगता आ रहे थे इस बीच नोडल अधिकारी जेई ब्लॉक पनवाडी राजा राम भासकर राशन दुकान चेक करने पहुँचे तो सामने से कारधारक हभी मनसूरी राशन लेकर आ रहे थे नोडल अधिकारी ने कोटा दुकान से 50 मीटर दूरी इस्तित चक्की पर रोका और राशन की नापतोल कराई गई जिसमें 15 किलो गैहुँ में 800 ग्राम की घटोली पाई गई नोडल अधिकारी राशन उभोकता आधी कोटे दार के यहां पहुँचे तो उसमें कारधारक पर खुद तोल करने की बात कही आरोब है कि जब काटा ही घटोली को बड़ावा दे रहा है तो उभोकता क्या कर लेगा नोडल अधिकारी ने ब्यांदर्ज किये और जांत रिपोर्ट डियम को भेजना बताया महोबा से जिला व्यूरो संतोष कौशिक की रिपोर्ट अधिक जब करने काटा है तो अधिक आवे डाली यह ना जाब इनने कि या संधा नान दिखें लिए भाट लाइटे के खुदाना कास्ता काू कंप्प्यूटर में तो नहीं है कौनों निश्टिक अब क्या नाम कहा की नवासी और अवी नाम पनवाड डिक नवासी तेने वाले बाहत नम बचाइब तक क्या समस्या हुई यहां रासन लेने आई थी किस जगह है अच्छा क्या समस्या हुई समस्या हुई कि रासन पंदरा किलो लिया है चावल के होने मिला है लेकिन 14 किलो 300 ग्राम निकला है आप कहना कैसे आते हो आपको मिलना कितना शहीर है पंदरा किलो ठीक